हाय फ्रेंड्स, अस्सलाम वालेकुम। Welcome back to my channel Khana pakana. आज का हमारा ये वीडियो रमज़ान ईद स्पेशल है। आज यहाँ पर बहुत ही हम टेस्टी और यमी बिरयानी बनाएंगे, वो भी Chicken Tikka Biryani। तो चलिए इसे हम स्टेप बाय स्टेप बनाना स्टार्ट करते हैं। ये खाने में बहुत ही यमी लगती है। इसके अंदर बिरयानी में चिकन ज़्यादा रहता है और राइस कम रहते हैं, लेकिन इसका जो टेस्ट और जो इसका कलर होता है, इसका टेक्सचर होता है, बहुत ही परफेक्ट होता है। तो चलिए हम इसे स्टेप बाय स्टेप बनाना स्टार्ट करते हैं। आप इस वीडियो को एंड तक ज़रूर देखिएगा। रेसिपी पसंद आती है तो लाइक करिए, कमेंट करिए, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करिए। अगर आप हमारे चैनल पर फर्स्ट टाइम आए तो हमारा चैनल सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को प्रेस करिए ताकि हमारे हर एक वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे। रमज़ान ईद में बनाई जाने वाले शीरकुरमा, उसकी लिंक भी आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी। और वो ड्राई फ्रूट्स वगैरह किस तरीके से हम बनाकर एक साल तक स्टोर कर सकते हैं, उसकी भी लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी। तो ज़रूर आप विज़िट करके चेक करिएगा। दम बिरयानी किस तरीके से बनाते हैं, स्पेशल बिरयानी किस तरीके से बनाते हैं, डबल लेयर वाली बिरयानी किस तरीके से बनाते हैं, चिकन हंडी बिरयानी किस तरीके से बनाते हैं, ये सारी रेसिपीज़ आपको हमारे चैनल पर मिल जाएगी। तो ये देखिए, यहाँ पर मैंने आज दावत का राइस लियो, ये बासमती राइस है, ये एक गिलास के हिसाब से बना रही हूँ मैं। तो ये देखिए, यहाँ पर पहले हम इसे अच्छी तरह से धो लेते हैं। धोने के बाद में मैंने इसमें दो गिलास पानी रखकर इसे एक घंटे के लिए हम इस तरीके से भिगो भिगोने के लिए रख देते हैं। तब तक हम यहाँ पर चिकन को हम मैरिनेट करते हैं। चिकन मैंने यहाँ पर हाफ़ के जी चिकन लियो, हाफ़ के जी यानी कि मैंने पाव किलो बोनलेस चिकन लियो और पाव किलो गो हड्डी वाला गोश्त लियो। और इसके अंदर मैंने दो चम्मच दही डालेंगे। दही को मैंने थोड़ा सा फेंट कर लिए है। कभी भी आप दही ऐड करो तो फेंट के ही लेना। एक चम्मच होममेड रेड चिली पाउडर, लाल मसाला घर का बनाया हुआ, और एक चम्मच हम यहाँ पर तीखा लाल यूज़ करेंगे। और इसके अंदर हम एक चम्मच अदरक लहसुन का पेस्ट डालेंगे। तीखा आप अगर कम खाते हैं तो कम भी डाल सकते हैं। यहाँ पर एक नींबू का जूस ऐड करेंगे और एक चम्मच यहाँ पर विनेगर ऐड करेंगे। एक चौथाई चम्मच गरम मसाला और एवरेस्ट का तंदूरी चिकन मसाला ऐड करेंगे। अगर आपके पास टिक्का मसाला है तो आप वो भी ऐड कर सकते हैं, जैसा कि मेरे पास नहीं है इसलिए मैं यहाँ पर तंदूरी मसाला ऐड कर रही हूँ, वन टेबल स्पून। और स्वाद अनुसार नमक डाल देते हैं। और इसके अंदर हम कॉर्नफ्लोर आटा डालेंगे एक चम्मच। अगर आपकी चिकन की क्वांटिटी ज़्यादा है तो आप क्वांटिटी डबल लेकर भी डाल सकते हैं। और इसे हम अच्छी तरह से मिक्स कर लेते हैं। इसमें हम रेड फूड कलर ऐड करेंगे वन पिंच।
ये देखिए, यहाँ पर हम एक चम्मच तेल ऐड करेंगे, जो कुकिंग ऑयल होता है वो ऐड करेंगे और इसे हम अच्छी तरह से मिक्स करेंगे, क्योंकि ये मैरिनेशन बहुत ही ज़रूरी होता है। अगर ये परफेक्ट होता है तो आपकी बिरयानी बहुत ही परफेक्ट बनेगी। तो ये देखिए, हम हाथ से इसे अच्छी तरह से मिक्स कर रहे हैं और इसे हम अभी चारकोल का स्मोक देंगे, चारकोल का धुआँ, कोयले का। तो इसके अंदर एक कटोरी रख दी है और मैंने यहाँ पर जलता हुआ कोयला रख दी हूँ और इसके अंदर हम एकदम वन चम, एक चम्मच तेल डालेंगे और इसे हम ढक कर एक घंटे के लिए इसी तरीके से रहने देते हैं। उसके बाद चेक करते हैं। ये देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पर मैंने प्याज का बिरिस्ता बनाकर रखी हूँ। ये किस तरीके से बनाना है वो भी हमने पिछले वीडियो में बता चुके हैं, उसकी लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी। यहाँ पर जो दही है उसको मैं अच्छी तरह से फेंट कर लेती हूँ और ये बिरिस्ता को थोड़ा सा हाथ से हम चूरा करके एक बाउल में निकाल लेते हैं और ये जो दही है ये भी हम इसमें ले लेते हैं। दो चम्मच दही है ये। और इसके अंदर हम एक चौथाई चम्मच गरम मसाला, एक चौथाई चम्मच हल्दी पाउडर, एक चम्मच रेड चिली पाउडर, एक चम्मच धनिया पाउडर, एक चम्मच तंदूरी मसाला, अगर टिक्का मसाला है तो आप वो भी ले सकते हैं। और इसे हम अच्छी तरह से मिक्स कर लेते हैं। देखिए, इसे स्टेप बाय स्टेप बनाना बहुत ही ज़रूरी है तो ही परफेक्ट बनती है। यहाँ पर जैसा कि मैंने राइस भिगोने रख दी थी तो मैंने यहाँ पर एक बड़ी कढ़ाई ले ली, उसके अंदर मैंने एक लीटर पानी ले लिया उसमें तेज़ पत्ता, साजीरा, बड़ी इलायची, छोटी इलायची, लौंग और काली मिरी डालकर और दालचीनी डालेंगे एक टुकड़ा और इसमें स्वाद अनुसार नमक डाल देते हैं। नमक कभी भी जो आप राइस की क्वांटिटी लेते हो ना, जितना आप नॉर्मली नमक डालते हो उससे डबल क्वांटिटी आपको नमक डालना है, क्योंकि हमें इसका पानी निकाल लेना है ना बाद में इसके लिए। और इसी के अंदर हम अभी एक चम्मच तेल डालेंगे और हाफ नींबू का जूस डालेंगे। जूस डालने से कैसा होता है कि वाइट राइस होते हैं और छोटे छोटे राइस बनते हैं इसके लिए। ये देखिए पानी अच्छी तरह से बॉईल हो रहा है। ये स्टेज में आकर अभी हम राइस ऐड कर देते जो हमने भिगो कर रखे हुए थे वो। ये देखिए परफेक्टली इसी तरीके से करना है। यहाँ पर हमने पूरा राइस मिक्स कर दिया है। उसके बाद में हम इसे एक बार चम्मच से मिक्स कर लेते हैं। ये देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पर राइस पक चुका है। यहाँ पर हमें इसे पूरा नहीं पकाना है, बस 90 परसेंट पकाना है। तो ये देखिए हाथ से टूट रहा है, यानी बस इतना ही पकाना है। अभी हम इसे छान लेते हैं, पानी अलग कर देना है। ये देखिए हम कुछ इस तरीके से छन्नी से छान कर ले रहे हैं और इसका पानी अलग कर रहे हैं।
ये देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पर हमने पानी अलग कर दिया और इसे एक प्लेट में निकाल लिया है पूरा। यहाँ पर एक पैन ले लेते हैं, इसमें मैंने ऑयल ले ली जो ऑयल मैंने ब्रिस्ता बनाई थी उसी का ऑयल ली हो। और इसके अंदर जो हमने टिक्का बनाकर रखे हुए वो ऐड कर देते हैं। तो ये देखिए यहाँ पर हम सारे जो पीसेस है चिकन के वो डाल देते हैं। जैसा कि जो टिक्का मसाला है वो बोनलेस चिकन से बनाते हैं तो बहुत ही यमी लगता है, ख़ासतर बच्चे भी इस इस बिरयानी को बहुत ही अच्छे से खाते हैं। लेकिन यहाँ पर मैंने थोड़ा आधा मैंने बोनलेस लिया और आधा मैंने मिक्स गोश्त ली हो तो उसके लिए मैं इस तरीके से बना रही हूँ। तो ये देखिए परफेक्टली इसी तरीके कलर आना चाहिए। यहाँ पर पूरा टिक्का रेडी हो गया है। यहाँ पर बीच में मैंने चारकोल रख दी हूँ, इसके ऊपर थोड़ा सा ऑयल डालकर इसे ढक कर हम आधे घंटे के लिए रख देते हैं। ये देखिए यहाँ पर मैंने एक कढ़ाई ले ली है, एक बड़ा चम्मच तेल, दो तेज़ पत्ता, एक बड़ी इलायची, एक छोटी इलायची, एक दालचीनी और इसे हम थोड़ा से हल्का से तेल में भून लेते हैं। और यहाँ पर अभी हम बारीक कटी हुई टमाटर डालेंगे। यहाँ पर मैंने दो मीडियम साइज़ के टमाटर लिए, अगर बड़ा साइज़ लेते तो एक टमाटर लीजिएगा। और अगर आप चाहो तो टमाटर से पहले अदरक लहसुन का पेस्ट डाल सकते हैं। ये देखिए मैं यहाँ पर साइड में ले रही हूँ दो चम्मच अदरक लहसुन का पेस्ट। यहाँ पर स्पून का साइज़ छोटा है इसलिए दो चम्मच ले रही हूँ। और इसे हम थोड़ा से अदरक लहसुन को अच्छी तरह से भून लेंगे, उसके बाद में हम टमाटर में मिक्स कर देंगे। ये देखिए हमने टमाटर में डालकर इसे अच्छी तरह से मिक्स कर दिया। हम इसे चलाते हुए आधे से एक मिनट तक पकाएंगे जब तक टमाटर अच्छी तरह से गल नहीं जाता। ये देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पर टमाटर अच्छी तरह से गल गया है। अभी जो हमने बैटर बनाकर रखे हुए थे ये डाल देते इसके अंदर जो हमने दही और प्याज का मिक्स करके रखे हुए थे। और ये देखिए इसे हम डालकर कंटिन्यू चलाते हुए आधे मिनट तक पकाएंगे कुछ इस तरीके से। ये देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पर हमने इसे कंटिन्यू चलाते हुए पका रहे हैं। परफेक्टली इसी तरीके का करना है। अभी हम इसे ढक कर पाँच मिनट के लिए पकने देते हैं। ये देखिए फ्रेंड्स, पाँच मिनट हो चुके हैं, हम इसे चेक कर रहे हैं। देखिए कितनी अच्छी तरी आई है, कितना यमी दिख रहा है, बहुत ही स्पाइसी और टेस्टी। बिल्कुल इसी तरीके का होना चाहिए तो बहुत ही परफेक्ट बनता है। अभी हम ये स्टेज में आकर यहाँ पर सुहाना का बिरयानी मसाला ऐड करेंगे। ये ऑप्शनल है, अगर आपके पास टिक्का मसाला है तो वो ऐड कर सकते हैं, लेकिन मैं अक्सर इस तरीके से ही बनाती हूँ, इसके अंदर सुहाना का बिरयानी मसाला ऐड करके। ये देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पर हमने मसाला डाल के इसे आधे मिनट तक चलाते हुए अच्छी तरह से पका लिया। अभी हम ये स्टेज में आकर जो हमने टिक्का बनाकर रखे हुए Chicken Tikka वो ऐड कर देते इसके अंदर और इसे अच्छी तरह से हम मिक्स कर लेंगे। इसके अंदर जो इसका टिक्के का जो ऑयल होता है, जो बर्तन में लगा हुआ मसाला होता है, वो भी हम डायरेक्टली इसमें ऐड करेंगे, जिससे कि इसका टेस्ट बहुत ही अच्छा होगा।
ये देखिए फ्रेंड्स, टिक्का डालने के बाद हम इसे थोड़ा हल्का से ही चलाते हुए पकाएंगे, सिर्फ आधे मिनट तक, ज़्यादा नहीं इसे चलाना है। और इसमें थोड़ा सा हल्का से नमक डालेंगे, ज़्यादा नमक नहीं डालना है क्योंकि ऑलरेडी हमने सारी चीज़ों में नमक डाले हुए थे। तो ये देखिए यहाँ पर हम इसे अच्छी तरह से पका रहे हैं और अभी हम इसे ढक कर सिर्फ दो मिनट के लिए धीमी गैस पर पकने देते हैं और उसके बाद चेक करते हैं। ये देखिए फ्रेंड्स, दो मिनट हो चुके हैं और ये कितना परफेक्ट और कितनी अच्छी तरी आई है इसके ऊपर। इसके अंदर हम थोड़ा से हरा धनिया डाल देते हैं और थोड़ा से पुदीना डालेंगे, ज़्यादा नहीं डालेंगे। और इसे हम अच्छे से मिक्स कर लेते हैं क्योंकि टिक्के बिरयानी जो होती है वो इस तरह की ही ग्रेवी होती है उसकी। यहाँ पर मैंने बड़ा एक डेगचा लिया हूँ जर्मन का, इसके अंदर नीचे हम थोड़ा सा ऑयल लगा लेते हैं। अगर आप चाहो तो घी भी लगा सकते हैं, लेकिन मैं यहाँ पर ऑयल का यूज़ कर रही हूँ। और इसके अंदर फर्स्ट जो हम लेयर है वो राइस की डाल देते हैं। ये देखिए हाफ राइस मैं डाल रही हूँ यहाँ पर। ये देखिए यहाँ पर हम इसे अच्छी तरह से सेट कर लेते हैं। और इसके अंदर हम अभी प्याज का बिरिस्ता डाल देते हैं जो हमने रेडी करके रखे हुए थे। देख सकते हैं ना आप कितना क्रिस्पी बिरिस्ता दिख रहा है, उसका कलर भी परफेक्ट है। और इसके अंदर अभी हम जो लेयर है वो चिकन की लगा लिए है, देखिए कुछ इस तरीके से। और ऊपर से हम राइस लगा लेते हैं, जो हाफ राइस हमने रखे थे वो। ये देखिए परफेक्टली इस तरीके से। और इसके ऊपर हम प्याज का बिरिस्ता लगा लेंगे। यहाँ पर फूड कलर ऐड करेंगे। अगर आपके पास रेड फूड कलर है, जो भी कलर है आप वो लगा सकते हैं, लेकिन मैंने यहाँ पर ये कुछ रेडिश पिंक कलर का ली हूँ मैंने। और इसके ऊपर हम हरा धनिया डाल देते हैं। और इसके अंदर हम बीच में थोड़ी सी दो हरी मिर्च रखेंगे, सिर्फ ऐसे ही। तो ये देखिए परफेक्टली कितनी अच्छी और टेस्टी दिख रही है हमारी Chicken Tikka Biryani। तो अभी हम इसे दम पर पकाएंगे, वो भी सिर्फ पाँच मिनट के लिए। तो इसके लिए मैं इसे ढक देती हूँ और यहाँ पर हम इसे दम पर पका रहे हैं। मैंने कुछ इस तरीके से पका रही हूँ। पहले एक तवा गरम के लिए रख दी थी और उसके ऊपर ये डेगचा रख दी हूँ। और ये देखिए पाँच मिनट बाद ये हमारी बिरयानी रेडी हो गई है। तो चलिए अभी हम इसे प्लेट में निकाल लेते हैं और गर्मा गर्म सर्व करते हैं। तो देखिए इसका कलर और इसका टेक्सचर कितना परफेक्ट आया है। उसकी लेयर है जो नीचे राइस, फिर बीच में मसाला और ऊपर से राइस। तो देखिए कितना अच्छा कलर आया है और दिखने में भी और खाने में भी बहुत ही यमी बनी हुई है ये। ये लीजिए फ्रेंड्स, Chicken Tikka Biryani रेडी है। तो कैसी लगी आपको हमारी ये रेसिपी, कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। आप इस रेसिपी को ट्राई करिए और आपकी राय हमारे साथ में ज़रूर शेयर करिए। अगर आप हमारे चैनल पर फर्स्ट टाइम आए तो हमारा चैनल सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को प्रेस करिए ताकि इसी तरीके की अच्छी अच्छी रेसिपीज़ की नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिले। Thank you. अल्लाह हाफिज़। दुआ में याद रखिए।